नमस्कार किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है vericompost, केंचुआ खाद, और इसमें बहुत ही अच्छे ढंग से इसको तैयार किया गया है, छान करके, और इसमें आपको काफ़ी अच्छे इसके फीचर मिलेंगे जब आप इसको यूज़ करेंगे। अभी इसको मैं अपने सेब और पलम के बगीचे में, जहाँ पे एक तरफ कैप्सिकम, दूसरी तरफ भी कैप्सिकम और कहीं कहीं एक तरफ कैप्सिकम, एक तरफ बैंगन लगाया गया है और बीच में इसमें घास फूस का आच्छादन किया जाएगा और साथ में जो बीच का सेंटर पॉइंट दिख रहा है इसमें गेंदा लगेगा ताकि जगह भी कवर अप हो और इसमें वीड्स यानी खरपतवार ना आए। इसको डालने की जो विधि है वो ये है कि जैसे भी छोटा पौधा है कैप्सिकम का तो उसमें हम महज अपनी एक मुट्ठी भर लीजिए, एक मुट्ठी को चार भागों में बांट दीजिए, मतलब एक मुट्ठी जो है आपकी चार पौधों के लिए सफिशेंट है। जब पौधा बड़ा हो जाए तब आप थोड़ी मात्रा बढ़ा सकते हैं। अब ये रखिए कि आपकी हाथ की मुट्ठी के चार हिस्से और चार पौधों के लिए समान रूप से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। धन्यवाद।